नमस्ते दोस्तों हमारे यूटूब चनल पर सागत है दोस्तों यह कांचाना कंगा का टेबल फैन है दोस्तों यह नया फैन है लेकर एक 4-5 मैने हो चुकी है दोस्तों यह अच्छो में पहले नवे मीलें ना días स्पीड आपड़ू नहीं आ रहा है यह slow कम हो चुका है। इसकी लिए यहां अफोड इसको increase करने जा रही है। पूरा वीडियो अच्छे सी देखो। पसंद आया तो एक Like करो दो आणे चानल सब्सक्रीब करो। दोस्तों यही फैन में speed increase करने का तरीका नहीं है, सबी फ्यानों को स्पीड इंक्रीज करने का मेथेड है यह आप मैं गंगा कंपनी का मिक्सी फ्यान को एक किच स्पीड इंक्रीज करने का नहीं बतला रहा हूं आप सबी फ्यानों को भी स्पीड इंक्रीज करने का यह वीडियो है पूरा वीडियो अच्छे से देखना दोस्तों सबसे पहले हमें इसको चक्कर लेंगे दोस्तों इसको चक्कर लेता हूं में इक करेंट में रखता हूं प्लग और इसको आन करता हूं देखो ये फुल लाश स्पीड में है ये वन स्पीड में देखो यह अच्छे से स्पीड नहीं आ रहा है इसकी हवा अच्छे से नहीं आ रही है मैं आपको दिखलाता हूं देखो या हवा फुल फास्ट नहीं आ रही है इसके लिए इस विए बताने जा रहा हूँ दोस्तों सबसे पहले हमें हमारा लोकल फैन है तो हमें ये निच्चे का बाटम कवर काड़ना होगा और कमपनी का फैन है तो हमें ये मोटरू का क्याप काड़ना होगा दोस्तों मैं आप ये लोकल फैन है ये उपन करके बतलाता हूँ इसके प्लेट के स्कुरो हमें निकाल लिया है निकाल के हमें आपको इस तरीके से उठा करके दिखलाता हूँ दोस्तों ये हमें इसको फैन इंक्रीज करने के लिए क्या करना चाहिए दोस्तों इसको increase करने के लिए हमें कुछ भी नहीं करना है यहां देखो यह capacitor दिया है ना हमें change करने से पहले इसका voltage चक करना होगा यह हमारा MFT चक करना होगा 250 है तो आप 250 इसको डालना होगा यह कितना है इतने नमबर का डालो और हमें 250 का है यह 250 का डालने जा रहे है इसका connection देखो इधर रता है यह किस तरीक से connection करें है हमें उस तरीक से connection करना होगा यह capacitor में कि हमारे को face neutral plus minus कुछ भी नहीं रहेगा हमें कैसा भी इसको connection करती है यह मैं आपको यह open करके नया fit करके बतलाता हूँ friends देखिए यह हमारा table fan का 2.50 का और यह local fan को suitable हो जाता है हमारे company fan को यह suitable नहीं होएगा हमारे company fan को 2.1.5 1.0 आता है आप इसका number देख के ले कर आना होगा ठीक है दोस्तों इसको speed increase करने के लिए आप capacity to change करो यह आप मार्केट में 30 से 40 रुप में मिल जाता है